सभी को मेरा प्रणाम। इस वीडियो में हम क्लास एट्थ की हिंदी की पाठ्य पुस्तक से पाठ नंबर आठ को पढ़ेंगे। पाठ का नाम है सुदामा चरित। चरित का अर्थ होता है जीवनी। इस पाठ में हमें सुदामा जी की जीवन का एक छोटा सा अंश देखने को मिलेगा, जिसमें हमें बताया है कि जब वह अपने मित्र श्री कृष्ण से मिलने द्वारका जाते हैं तो वह उनके द्वार के बाहर खड़े होकर सैनिक को अपना परिचय देते हैं और कहते हैं कि वह श्री कृष्ण जी के बचपन के मित्र हैं, वह उन्हें मिलने के लिए उन्हें अंदर जाने दे। लेकिन सैनिक उनकी हालत देखकर उन्हें अंदर जाने नहीं देता। फिर वह उनसे बड़ी विनती करते हैं कि वह श्री कृष्ण तक उनका संदेश पहुंचा दें कि सुदामा उनसे मिलने आए हैं। तो सैनिक जाता है और सुदामा का वर्णन श्री कृष्ण भगवान के सामने करता है। तो वह श्री कृष्ण को सुदामा के बारे में जो चीज़ें बताता है वही इस पहले छंद में हमें देखने को मिलेगी। तो वह कुछ इस प्रकार है। सीस पगाना जगा तन में प्रभु, जाने को आही बसे के ही ग्रामा, धोती फटी सी लटी दुपटी, अरु पाए उपानय को नहीं सामा, द्वार खड़ो द्विज दुर्बल एक, रहियो चकिसो बसुधा अभिरामा, पूछत दीन दयाल को धाम, बतावत आपनो नाम सुदामा। तो पहली पंक्ति में कहा है कि उसके सिर पर ना पगड़ी है और ना ही तन पे यानी कि शरीर पर कोई कुर्ता या कोई कपड़ा है। हे भगवान, पता नहीं वह कौन से गांव से आया है। ग्रामा यानी गांव, जगह यानी कि कुर्ता और पगा यानी कि पगड़ी। धोती फटी सी लटी दुपटी, धोती उसकी फटी हुई है और दुपटी यानी कि एक गमछा या अंगोछा उसके गले में लटक रहा है। अरु पाए उपाने को नहीं सामा, उपाने यानी कि जूता, पाए यानी कि पाँव में, और किसी जूते का नामो निशान तक नहीं है उसके पैर में, नंगे पाँव आया है। द्वार खड़ो द्विज दुर्बल एक, और द्वार यानी कि बाहर, दरवाजे के बाहर एक द्विज यानी कि ब्राह्मण पंडित, दुर्बल यानी कि कमजोर सा, ठीक है, खड़ा हुआ है। रहियो चकिसो बसुधा अभिरामा, बसुधा यानी कि यहाँ की धरती, अभिरामा यानी कि सुंदर, तो यहाँ की सुंदर नगरी को वह बहुत ही चौंक कर देख रहा है, हैरानी से इधर उधर देख रहा है। पूछा दीन दयाल को धाम, दीन दयाल यानी कि जो दूसरों पर दया करता है, यानी कि श्री कृष्ण जी की बात हो रही है। धाम यानी कि उनका निवास स्थान, कि वो कहाँ रहते हैं, ठीक है। बतावत आपनो नाम सुदामा, और अपना नाम सुदामा बता रहा है। इस प्रकार से वह सैनिक श्री कृष्ण जी के सामने सुदामा का वर्णन करता है। फिर जब श्री कृष्ण भगवान को पता चलता है कि सुदामा उनसे मिलने आए हैं तो वह दौड़े दौड़े जाते हैं और सुदामा से गले मिलते हैं और काफ़ी ज़्यादा रोते हैं और उन्हें महल में ले आते हैं और एक अच्छा से आसन पर उन्हें बैठाते हैं। और फिर वह कहते हैं, ऐसे बेहाल बिवाइन सो पग कंटक जाल लगे पुनि जोए, हाय महादुख पायो सखा तुम आए इतेना कित दिन खोए। तो वह कहते हैं, बिवाइन का मतलब होता है एड़ियों का फटना, कंटक यानी कि कांटे, महादुख यानी कि बहुत ज़्यादा दुख, और सखा यानी कि मित्र। तो होता यह है कि ऐसे बेहाल बिवाइन सो यानी कि एड़ियों का फट के कितना बुरा हाल हो गया है, ठीक है। तुम मुझसे मिलने के लिए चल कर आए हो, तुम्हारे पैरों में कितने कांटे लग गए हैं। फिर श्री कृष्ण भगवान उन कांटों को निकालते हैं। हाय महादुख पायो सखा, यानी कि हे मेरे मित्र, तुम्हें कितना दुख मिला है। तुम आए इतना कितने दिन खोए, और तुम अब तक मुझसे मिलने क्यों नहीं आए, कितने दिन बीत गए। देखी सुदामा की दीन दशा, करुणा करिके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए। तो श्री कृष्ण भगवान ने एक पानी परात भर के मंगवाया होता है, जिससे वह सुदामा के पैर धोते, लेकिन सुदामा की इतनी बुरी हालत देखकर वो इतना ज़्यादा रोते हैं। करुणा निधि यानी कि श्री कृष्ण भगवान जो कि सब पर दया करते हैं, ठीक है, उन्हें इतना रोना आता है कि वो आंखों के जल से, आंसुओं से ही उनके पैर धो देते हैं, यानी कि इतना ज़्यादा रोते हैं। यहाँ पे नरोत्तम दास जी ने ऐसा वर्णन किया है। उसके बाद सुदामा नहा धोकर एकदम अच्छे से तैयार हो जाते हैं, नए नए वस्त्र पहनते हैं और श्री कृष्ण भगवान उनका बहुत आदर सम्मान करते हैं। जब वह तैयार होकर बैठे होते हैं तो श्री कृष्ण भगवान ये देखते हैं कि सुदामा कुछ छुपा रहे हैं। तो वह कहते हैं, कछु भाभी हमको दियो सो तुम काहे ना देत, चापी पोटरी काक में रहे कहो के ही हेतु। तो वह सुदामा को देखते हैं कि वह कुछ छुपा रहे हैं। तो श्री कृष्ण भगवान कहते हैं कि भाभी ने पक्का मेरे लिए कुछ भेजा है और वह तुम मुझे नहीं दे रहे हो। चापी यानी कि छुपा रहे हो, पोटरी यानी कि वो पोटली जिसमें सामान है, काक यानी कि बगल में। तुम वह पोटली बगल में क्यों छुपा रहे हो, मुझे वह पोटली क्यों नहीं देते हो। तो इस तरीके से श्री कृष्ण भगवान उनसे कहते हैं। लेकिन सुदामा वो पोटली उन्हें इसलिए नहीं दे रहे होते हैं क्योंकि वह देखते हैं श्री कृष्ण भगवान इतने बड़े महल में रहते हैं, इतने नौकर चाकर हैं, उन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं है। और सुदामा उनसे इतनी दूर से मिलने आए और लेकर उनके लिए क्या लाए, एक पोटली में थोड़े से मुट्ठी भर चावल के दाने। तो इस तरीके से वह शर्मसार हो जाते हैं और वह चावल के दाने छुपाने लगते हैं। लेकिन श्री कृष्ण भगवान है वो थोड़े नटखट स्वभाव के हैं, तो वो सुदामा को पुरानी बात याद दिलाते हुए कहते हैं, आगे चना गुरु मातो दयते लय तुम चाबी हमें नहीं दीने। यानी कि जब वो बचपन में आश्रम में रहा करते थे तो गुरु माता जंगल में जाने से पहले सुदामा को कुछ चने देती हैं कि अगर जंगल में भूख लगे तो ये चने खा लेना। तो जो सुदामा होते हैं वो श्री कृष्ण भगवान के हिस्से के भी चने खा जाते हैं। तो वो बात उन्हें याद दिला रहे हैं, चाबी यानी कि चबाना, ठीक है। फिर श्याम कहियो मुस्काए सुदामा सो, श्री कृष्ण भगवान मुस्कुराते हुए सुदामा से कहते हैं, चोरी की बान में होजू प्रवीणे, लगता है कि तुम चोरी की आदत में या कला में निपुण हो गए हो। पोटरी काख में चापी रहे तुम, खोलत नाही सुधारस भीने। तो वो जो पोटरी जो छुपा रहे होते हैं, खोलते नहीं है, तो वो कहते हैं कि पक्का भाभी ने मेरे लिए कोई रसीली चीज़ भेजी है। सुधारस यानी कि अमृत होता है, लेकिन यहाँ पे रसीली चीज़ वहाँ पे वर्णन हुआ है।
पाछली बानी अजो ना तजो तुम, तैसे ही भाभी के तंदुल की ने। पाछली यानी कि पिछली, बानी यानी कि आदत या कला, अजो यानी कि आज भी, तजो यानी कि नहीं त्यागी या छोड़ी। तो वो कहते हैं कि जो तुम्हारी पिछली या पुरानी आदत है वो तुमने नहीं छोड़ी, इसलिए तुम आज भी भाभी के भेजे हुए तंदुल के साथ ऐसा ही कर रहे हो। तंदुल यानी कि चावल, ठीक है। तो जो तुम छुपा रहे हो पोटली, जो चावल भाभी ने भेजे हैं वो तुम इसीलिए छुपा रहे हो कि तुम लगता है तुम्हारी पुरानी आदत नहीं गई। और वो उन्होंने गुरु माता आश्रम का जो किस्सा था वो भी उन्हें कह दिया होता है। तो इस तरीके से श्री कृष्ण भगवान चुटकी लेते हुए सुदामा से यह पुरानी बातें करते हैं और उन्हें याद दिलाते हैं कि उन्होंने बचपन में क्या किया था और उनका उपहास बनाते हैं। और उसके बाद श्री कृष्ण भगवान सुदामा से वह चावल के दाने ले लेते हैं और दो मुट्ठी चावल के दाने खाते हैं और बदले में वह विश्वकर्मा को सुदामा की नगरी में भेजते हैं और सुदामा के घर व उसके आसपास के घरों को महल में बदलवा देते हैं। वह महल बिल्कुल द्वारिका के महल व बड़े बड़ी इमारतों जैसे ही होते हैं, लेकिन सुदामा को यह बात पता नहीं होती। अब एक दिन ऐसा आता है कि जब सुदामा द्वारिका से वापस अपने घर लौटने की जिद करते हैं और श्री कृष्ण से विदा मांगते हैं और श्री कृष्ण उन्हें विदाई दे, दे देते हैं। तो सुदामा घर वापसी में जाते हुए सोच रहे होते हैं और उनके मन में जो विचार आता है वह हम इस छंद में पढ़ेंगे। छंद कुछ इस प्रकार है। वह पुलकनी, वह उठी मिलनी, वह आदर की बात, वह पठवनी गोपाल की, कछु न जानी जात। तो जो सुदामा है वह सोचते हैं कि जब वह श्री कृष्ण से मिलने गए थे तो वह कितनी उमंग से, कितनी खुशी से आकर उनसे मिलते हैं, उनका आदर सत्कार करते हैं। लेकिन जब विदाई का समय आता है तो श्री कृष्ण उन्हें कुछ भेंट या उपहार नहीं देते हैं, जिसकी वह उम्मीद लेकर आए थे कि कृष्ण उनकी सहायता करेंगे। फिर वह सोचते हैं, घर घर कर ओढ़त फिरे तनक दही के काज, कहा भयो जो अब भयो हरि को राज समाज। कि यह वही कृष्ण है जो कर ओढ़त यानी कि हाथ फैलाकर, ठीक है, तनक यानी कि थोड़ी सी दही के लिए घर घर जाकर मांगा करता था, भिक्षा माँगता था, ठीक है। अगर आज इसे राज समाज या पाठ मिल गया तो इसमें क्या हर्ज हो गया, ठीक है, मेरे लिए तो वही बाल सखा ही रहेगा, वैसा ही रहेगा जो मांगा करता था, ठीक है। पुलकनी का मतलब उमंग और पठवनी का अर्थ होता है विदाई, ठीक है। फिर वह आगे सोचते हैं, हो आवत ना ही हो तो, ठीक है, मैं तो यहाँ आना ही नहीं चाहता था, वाही पठियो ठेली, उसी ने मुझे यहाँ पर भेजा है। ज़बरदस्ती उनकी पत्नी भेजती हैं कि तुम कृष्ण के पास जाओ, वो तुम्हारी सहायता अवश्य करेंगे।
अब कहियो समुझाए के बहुधन धरो सकेली। फिर वह सोचते हैं जब घर जाएंगे, पत्नी उनसे पूछेंगे कि क्या भेंट या उपहार मिला है, तो वह उन पर व्यंग कसते हुए या ताना मारते हुए कहेंगे कि ये लो, कृष्ण ने इतना सारा धन भेजा है, अब इसे संभाल कर रखो, इसे व्यर्थ मत करना। तो इस तरीके से वह सोचते हुए जा रहे होते हैं। फिर वह जब अपने गांव पहुंच जाते हैं तो उन्हें समझ ही नहीं आता कि मैं कहाँ आ गया हूँ। वो सोचते हैं कि मैं भटक कर द्वारिका में ही आ गया हूँ, क्योंकि कृष्ण ने इतना बढ़िया महल बिल्कुल द्वारिका जैसा ही बनवा दिए होते हैं वहाँ के, और जो सुदामा का घर होता है वो बिल्कुल कृष्ण जी के महल की तरह ही लग रहा होता है। तो वह आगे लिखा हुआ है यहाँ पे, वैसो ही राज समाज बने गजबाजी घने मन संभ्रम छायो। वैसो ही यानी कि वैसा ही, गज यानी कि हाथी, बाजी यानी कि घोड़े बंधे हुए होते हैं घरों के बाहर, और मन पे एकदम ऐसा वो सोचते हैं कि मैं भटक गया हूँ, ठीक है, है ना, किसी भ्रम में तो नहीं हूँ, मैं इतना चल के आया फिर उसी जगह द्वारिका आ गया। कैदो परयो कहूँ मारग भूली की फेरी के मैं अब द्वारिका आयो। तो वो सोचते हैं कि मैं शायद रास्ता भटक गया हूँ और भूल कर फिर से द्वारिका में ही आ गया हूँ। भौन बिलोकिबे को मन लोचत, सोचत ही सब गांव मझायो, पूछत पांडे फिरे सब सो, पर झोपड़ी को कहूँ खोज ना पायो। भौन यानी कि घर भवन, बिलोकिबे यानी कि देखने के लिए, मन लोचत यानी कि उनका मन कर रहा होता है कि उनका घर कहाँ है, वो अपने घर जाना चाहते थे, ठीक है, उसे ढूंढते हैं और इस तरीके से वो पूरा गांव ढूंढ मारते हैं, ठीक है, गांव मजा यानी कि पूरा गांव में ढूंढते हैं। पूछत पांडे यानी कि हर किसी से पूछते हैं, पंडित, ब्राह्मण, क्योंकि सुदामा ब्राह्मण है, तो लेकिन उन्हें अपना घर या झोपड़ी कहीं पर भी नहीं मिलती, तो वह बड़े परेशान और चिंतित हो जाते हैं। उसके बाद सुदामा काफ़ी पूछताछ करते हैं और उन्हें पता चलता है कि श्री कृष्ण जी की कृपा की वजह से पूरी नगरी एक भव्य और सुंदर नगरी में बदल चुकी है। फिर सुदामा अपने घर पहुंचते हैं और उनका घर बिल्कुल श्री कृष्ण जी के महल की तरह बदल चुका होता है। फिर वह अपनी पत्नी और बच्चों के साथ वहीं रहने लगते हैं और कुछ दिन रहने के बाद उनका मन किसी भी चीज़ में नहीं लगता, तो उन्हें ख्याल आता है, कह वह टूटी सी छानी हती, कह कंचन के अब धाम सुहावत, कह पग में पनई न हती, कह ले गजराजौ ठाड़े महावत। तो छानी यानी कि उनकी झोपड़ी, कि कहाँ पहले मेरी टूटी फूटी सी झोपड़ी हुआ करती थी, अब कहाँ श्री कृष्ण की कृपा की वजह से एक सुंदर सोने का महल है। कंचन यानी कि सोने, ठीक है। कह पग में पनई न हती, कह ले गजराजौ ठाड़े महावत। कहाँ पहले मेरे पास पहनने के लिए खड़ाऊ नहीं होते थे, जूते नहीं होते थे, ठीक है, आज श्री कृष्ण की कृपा की वजह से एक हाथी को लेकर महावट सदा खड़ा रहता है, सेवा में खड़ा रहता है। पनई यानी कि जूता, गजराजव यानी कि हाथी और ठाड़े यानी खड़ा है, महावत यानी कि वो जो हाथी को संभालने या उसकी देखरेख के लिए जो व्यक्ति होता है कि एक व्यक्ति हमेशा हाथी लिए मेरी सेवा में तैयार खड़ा है। भूमि कठोर पै रात कटे, कह कोमल सेज पै नींद न आवत, कह जुड़तो नहीं कोदो सवा, प्रभु के प्रताप ते दाख न भावत। तो होता ही है कि पहले जब वो गरीब थे तो उन्हें नीचे कठोर सख्त ज़मीन पर सोना पड़ता था, लेकिन आज श्री कृष्ण जी की वजह से उनके पास नरम नरम बिस्तर है, लेकिन उन्हें उस पर नींद नहीं आती, उनका मन उस पर नहीं लगता। जुड़तो यानी कि प्राप्त करना या जुटा पाना, कोदो सवा यानी कि मोटा अनाज, दाख यानी कि किशमिश या मेवे। तो यहाँ पे कहा है कि पहले वह मोटा अनाज भी बड़ी मुश्किल से जुटा पाते थे, भिक्षा मांगते थे, इतनी भिक्षा भी नहीं मिलती थी कि दो वक्त का अच्छे से खाना खा सकें। लेकिन आज श्री कृष्ण की कृपा की वजह से, ठीक है, उनकी दया दृष्टि की वजह से उनके पास सब कुछ है, धन है, संपत्ति है, दौलत है, ठीक है, ऐशो आराम है, खाने पीने की वस्तुएं हैं, लेकिन अब वो सब उनके लिए आम सी बात हो गई है, तो वो भी अब उनके मन को नहीं भाता। तो इस प्रकार वह यहाँ पे श्री कृष्ण की कृपा की वजह से अपनी गरीबी से बाहर निकले और अब उनको जो धन संपत्ति की जो पहले लालसा थी वो ख़त्म हो चुकी है, अब उसमें उनका कोई मन नहीं लगता। तो इस तरीके से दिखाया है यहाँ पे कि सुदामा और कृष्ण जी के बीच में कितनी गहरी दोस्ती थी और बिना कुछ उनसे पूछे या जाने, बिना दिखावा के श्री कृष्ण भगवान उन्हें बिना बताए उनकी किस प्रकार सहायता करते हैं और इतनी बड़ी सहायता करते हैं कि अब उन्हें धन संपत्ति की कोई चिंता ही नहीं रहती और आसपास के जो जितने लोग होते हैं पूरी नगरी को भी वो एक सुंदर नगरी में बदल देते हैं। तो इस प्रकार हमें श्री कृष्ण भगवान और सुदामा की दोस्ती की कथा यहाँ पे और उसका कुछ अंश देखने को मिलता है। आई होप आपको वीडियो समझ आया हो। Thank you.